तो, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम आपको अपनी अनोखी यात्रा के बारे में बताने वाले हैं। हमने तिरुपती बालाजी के दर्शन के लिए अलिपीरी द्वार से यात्रा की शुरुवात की थी, जिसमें हमने कुल 3550 सीधिया चड़ी हैं। चलिए अब हम अपनी यात्रा की शुरुवात करते हैं। को इस यात्रा के दौरान हमारे अनुभवों के बारे में बताएंगे। यहां हम 500 सीधियों के पार हो चुके हैं। और यह कहना मुश्किल होगा कि इन्हें चड़ना काफी कठिन था। इस तरह के चड़ाई में शुरुवात में ठकान महसूस होती है। हम अनुभव कर रहे हैं कि इसके बाद सीधियों को चड़ना आसान हो जाता है। यह अप्रत्याशिक रूप से हमें सामरिक्ता और सामरिक भुद्वान के उदार भाव को दिखाता है। सुबह 6 बजे शुरू हुई यह यात्रा तिरुमला पहाड़ पर हमें 10 बजे पहुच लेटी है। दर्शन से पहले यहाँ अपना मोबाइल जमा करने के सुगूफा है। दर्शन के बाद आपका मोबाइल मंदिर के बाहर बने कार्याले में वापस प्राप्ट कर सकते हैं। बालाजी के कर्शन से हमें आनंदिक और धन्य नहसूस होता है क्योंकि हमें ये ग्यात होता है कि हमने अपने जीवन में एक महान और पवित्र स्थान का दर्शन किया है हम भगवान तिरुपती बालाजी की कृपा से आशिरवात प्राप्त करते हैं और अपने जीवन में धार्मिक्ता और आध्यात्मिक्ता का पाठ पढ़ते हैं इसलिए पिरुपती बालाजी के दर्शन से हमें संपूर्ण, आनंद और आध्यात्मिक संतुष्टी का अनुभव होता है